गाइज voltas को अगर आप निफ्टी 50 से कंपेयर करेंगे मैक्सिमम लेवल पे तो आपको दिख जाएगा कि ये अभी अगर लॉन्ग टर्म से देखेंगे तो आपको प्रॉफिट ज़रूर दे रहा है, लेकिन ये बार बार ऊपर जाने के बाद वापस निफ्टी के लेवल पे आता है, फिर ऊपर जाता है, फिर निफ्टी के लेवल पे आता है और ये बार बार ऐसा ही करता है। ठीक है, अभी मैक्सिमम पे आप देख रहे हैं तो आपको ये दो पोजीशन पे निफ्टी के लेवल पे आता हुआ दिख रहा है, लेकिन अभी क्या दिख रहा है, ऊपर दिख रहा है। लेकिन वापस इसको अगर आप फाइव ईयर्स कर दो तो फाइव ईयर्स के कंपैरिजन में आपको दिखेगा कि ये यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे निफ्टी के लाइन पे आया था, यहाँ पे, और अभी यहाँ पे और यहाँ पे, मतलब पाँच छः बार ये वापस वापस निफ्टी के ही लेवल पे आ जाता है। जितना निफ्टी का प्रॉफिट है उतना ही प्रॉफिट लगभग ये देने लगता है। तो अभी हम लोग मैक्सिमम पे कंपेयर तो नहीं कर सकते, हम लोग एक आइडिया लेने के लिए मैक्सिमम पे करते हैं कि मतलब जिसने पहले किया उसका अभी कितना प्रॉफिट हुआ होगा, लेकिन हमको कब इन्वेस्ट करना है, हमको तो अभी करना है। तो हम लोग आसपास वाले देखेंगे, at least five years three years वाले देखेंगे कंपेरिजन, तो हमको समझ में आएगा कि इसकी आदत क्या है, स्टॉक किस तरह से बिहेव करता है। तो इसका बिहेवियर मेरे हिसाब से थोड़ा सा साइक्लिकल है और ऑब्वियस रीजंस की वजह से voltas क्या है, एसी बनाती है, है ना। ज़्यादा इसका बिजनेस किस में होता है, एसी में होता है। टाटा की कंपनी है, जिन लोगों को नहीं पता ये टाटा की कंपनी है, ठीक है। तो जो लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर्स हैं और कंटिन्यूअस कंपाउंडिंग करने में बिलीव रखते हैं अपने अमाउंट की, वो इसमें इन्वेस्ट ना ही करें तो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि ये गर्मियाँ जब तक रहती हैं और गर्मियों के बाद जो रिजल्ट्स आते हैं उसी में ये अच्छे रिजल्ट्स दिखाता है, फिर उसके बाद वापस नीचे गिर जाता है, ठीक है। और वापस अगर आप इसके प्रॉफिट्स में जाएंगे तो ये चीज़ आप याद रखना, हम लोग क्या देख रहे हैं, एनुअल नेट प्रॉफिट देख रहे हैं। तो ये जो रिजल्ट आया है ये पूरी हिस्ट्री में इसका सबसे बकवास रिजल्ट है, ठीक है। तो ये चीज़ हमें कंसिडर करके चलना है। अभी मैं voltas के बारे में डिस्कशन कर क्यों रहा हूँ, डिस्कशन करने का रीज़न है ये फॉल जो ये टॉप से यहाँ तक, ये इस पॉइंट तक बहुत ज़्यादा गिर चुका है, ठीक है। तो इसमें इन्वेस्टमेंट के लेवल्स हमारे बन सकते हैं, लेकिन पिछले एक वीडियो में मैंने इसे कंपेयर किया था और मैंने आपको ये लाइन बना के दिखाई थी, है ना, जिसमें ये यहाँ पे टच हुआ, यहाँ पे टच हुआ और इससे पहले भी यहाँ पे टच हुआ था, ठीक है। तो ये इसी को मेंटेन करता हुआ दिख रहा है और अभी जो रिजल्ट्स आए हैं वो देख के ऐसा लगता है कि ये यहाँ से भी नीचे फॉल करेगा। मेन रीज़न ये मेरे रडार में आने का इसलिए था क्योंकि इसका जो मंथली जून के लेवल का जो मंथली टारगेट होता है मेरा, वो हिट होने वाला है। वो टारगेट क्या है, 765 का, लेकिन मैं इसे फिर भी लेने वाला नहीं हूँ क्योंकि इसके प्रॉफिट्स क्या हैं, बहुत ही बेकार हैं। और प्लस हमने इसकी हिस्ट्री देख ली थी कि ये इसी बेस को मेंटेन करता है, तो हो सकता है कि ये इसी बेस पे वापस आए या फिर इसे ब्रेक भी कर दे इस बार, क्योंकि रिजल्ट्स इसके ऑल टाइम बकवास आए हैं। लेकिन ये भी आपको दिमाग में रखना है कि शायद अगला क्वार्टरली रिजल्ट जो है इसका बहुत अच्छा आ सकता है, ठीक है। तो अगला रिजल्ट जब इसका बहुत अच्छा आ जाएगा तो चांसेस होंगे कि ये जो ये लाइन है, ब्लू लाइन जो हमने बनाई थी, इस लाइन को ये रिस्पेक्ट दे और यहाँ से ये ऊपर जाता हुआ दिखे, ठीक है। तो सेवन सिक्सटी फाइव रुपीज़ इसका monthly level, monthly target level तो है, लेकिन मैं इसमें इन्वेस्टमेंट नहीं करूँगा। मैं इसमें इन्वेस्टमेंट कहाँ पे करने का सोचूंगा? सेवन सिक्सटी फाइव से बहुत नीचे, एटलीस्ट छः सौ बीस के आसपास मैं इसमें इन्वेस्टमेंट के लेवल्स ढूंढूंगा, ठीक है। तो इस लाइन से भी नीचे अगर इसके रिजल्ट्स बहुत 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 ज़्यादा अच्छे आ जाते हैं तो भी मैं इस लाइन से नीचे में ही, जो ये मेरा पॉइंट है 620 का, इसके आसपास में ही मैं इसमें बाइंग करने की प्लानिंग करूंगा। ये ऐसा stock नहीं है जो मेरे से मिस हो जाए तो मुझे बहुत दुख होगा, ऐसा stock ये बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। साइक्लिकल stock है, गर्मियाँ आती हैं तो गर्मी के बाद वाले जो रिजल्ट्स होते हैं वो अच्छे आते हैं, बाकी रिजल्ट्स बहुत ख़राब आते हैं। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, इसे गिरने देंगे इस लेवल से थोड़ा नीचे, और यहाँ कहीं पे 620 पे, 630 पे, जो भी आपको पॉइंट सही लगे मार्केट में न्यूज़ वगैरह देख के, इसके फंडामेंटल्स थोड़े अगर पॉजिटिव की साइड जाते हुए दिखते हैं तो उस हिसाब से आप प्राइस अपना टारगेट चेंज कर सकते हैं। अदरवाइज़ मैंने जो इसमें करने की प्लानिंग की है मैंने आपको बता दिया। फंडामेंटल्स में बहुत ज़्यादा नहीं जाएंगे क्योंकि इसे मैंने ऑलरेडी पिछले किसी वीडियो में डिस्कशन किया था, तो मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। अभी अगली वीडियो में मैं एक और stock बताऊंगा जो कि अपने मंथली टारगेट लेवल पर है और मैं उसे खरीदने वाला हूँ। मोस्ट ऑफ द वीडियोज़ जो आज आएंगी वो इसी तरह की रहेंगी, ठीक है। और, अ, लास्ट में आपको मल्टी बैगर, अ, स्टॉक्स जो होते हैं आप लोगों को बहुत ज़्यादा वो चाहिए रहते हैं, माइक्रो कैप्स खास तौर पे। तो माइक्रो कैप्स, पेनी stock जो मेरे रडार में आए हैं मैं उनको भी डिस्कशन करने की कोशिश करूंगा अगर मेरे पास टाइम रहता है तो, ठीक है। तो मेरे जो भी वीडियोस आते हैं आप उनको अपने अलर्ट में लगा लो, सब्सक्राइब करके, अ, बेल आइकन दबा दोगे तो आपको अलर्ट आ जाएगा हर वीडियो का। अदरवाइज़ आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, मैं वहाँ पे भी लिंक शेयर करता हूँ। चलिए अब मिलते हैं अगली वीडियो में।